नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट मैं क्लैरिफिकेशन दूंगा कि अगर आप एक एडवोकेट हो जो अपने divorce के केसेस, मैट्रिमोनियल केसेस अगर डील करते हो तो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही में अगर एक आप कॉमन मैन हो तो आपको एक लीगल अवेयरनेस के तौर पे ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आगे चल के आपके साथ में या आपके कलीग के साथ में कोई ऐसी डिस्प्यूट अराइज होता है ना, तो आपको मेरी ये बात ध्यान में आएगी। सबसे पहली बात मैं आपको डिस्कशन के तौर पर बताना चाहूंगा कि यहाँ पर एक हमारे हस्बैंड था और एक यहाँ पे वाइफ थी। तो हस्बैंड एंड वाइफ अपना दोनों शादीशुदा जीवन अपना चला रहे थे और इनके तीन बच्चे भी थे। अब ऐसे केस में धीरे धीरे इन दोनों के बीच में, मियाँ बीवी के बीच में जो है ना अपने डिस्प्यूट अराइज होने लगे। अब डिस्प्यूट अराइज होते होते यहां पर जो वाइफ थी वो एक दूसरे आदमी के साथ अपना लिव इन रिलेशनशिप में या फिर रिलेशनशिप के तौर पर अपना चलाने लगी, जो कि हस्बैंड को पता लग गया। अब ऐसे केस के अंदर हस्बैंड जो है अपने इस वाइफ की एक्टिविटी के ऊपर ना खुश था। अब हस्बैंड ने अपना प्लान करा कि मैं जो है यहां पर अपनी वाइफ के खिलाफ जो है divorce case फाइल करता हूं और मुझे अपना divorce चाहिए अपनी वाइफ से। भाई वो ऐसी एक्टिविटी में परफॉर्म कर रही है और क्रुएल्टी का ग्राउंड बना के, और हालांकि ये बिल्कुल प्रैक्टिकली पॉसिबल भी है। अब ऐसे केस के अंदर जो हस्बैंड गया अपने फैमिली कोर्ट के अंदर, अब फैमिली कोर्ट के अंदर जाने के बाद यहां पे हस्बैंड ने अपनी वाइफ के खिलाफ on the ground of cruelty divorce की पिटीशन फाइल कर दी फैमिली कोर्ट के अंदर। अब ऐसे केस में फैमिली कोर्ट वालों ने कहा चलो भाई ठीक है हस्बैंड, हम तुम्हारा केस की सुनवाई कर लेते हैं और तुम्हारे को divorce ग्रांट करा जाना चाहिए या नहीं करा जाना चाहिए, इसके ऊपर हम अभी हम फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस को देखने के बाद इस सारी की सारी क्लैरिटी को हम समझेंगे। बस इतनी सी बात यहां पे क्लैरिफाई करी गई। उसके बाद यहां पे केस चलता रहा चलता रहा। अब आप लोग बताइए कि अगर कोई पेटिशनर यहां पे केस फाइल करता है तो कोर्ट का क्या काम होता है? कोर्ट का अपना काम होता है कि कोर्ट यहां पर पर्टिकुलर अगेंस्ट द पार्टी जिसके खिलाफ केस फाइल करा गया है, जो कि रिस्पोंडेंट होता है, अगर मैं पिटीशन की बात करूं तो वहां पे कोर्ट उस रिस्पोंडेंट को सम्मन भेजता है पेटिशनर के बिहाफ पे कि रिस्पोंडेंट यानी कि वाइफ, तुम कोर्ट में आओ, तुम्हारे खिलाफ यहां पे जो है केस फाइल करा गया है हस्बैंड के द्वारा divorce का on the ground of cruelty. अब यहां पे अब एक बात बताइए कि कोर्ट आपको बुला रहा है कोर्ट के अंदर आपके खिलाफ केस फाइल हुआ है और आप कोर्ट में आ ही नहीं रहे, तो यानी कि यहां पे कोर्ट का आप जो उल्लंघन कर रहे हो। इस केस में कोर्ट ने दोबारा नोटिस भेजा, वाइफ दोबारा नहीं आई। कोर्ट ने तिवारा तीसरी बार भी नोटिस भेजा यानी कि सम्मन भेजा, वाइफ तीसरी बार भी नहीं आई। अब ऐसे केस के अंदर हस्बैंड को यहां पे आ, कोर्ट ने बोला कि हस्बैंड तुम्हारे फेवर में मैं एक्स पार्टी डिक्री पास कर रहा हूं कि भाई मैं रिस्पोंडेंट को बुलाए जा रहा हूं, रिस्पोंडेंट आने को रेडी नहीं हो रहा। अब इस केस के अंदर जो है मैं यहां पर आ, एक्स पार्टी डिग्री पास कर रहा हूं, तो हस्बैंड तुम्हारा यहां पे रोल आता है कि अब तुम जो फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस प्रूव करना चाहते हो तुम वो प्रूव करो, यानी कि तुम जो वाइफ के खिलाफ अपना क्रुएल्टी का ग्राउंड बना के जो तुम बात कर रहे हो ना, तो वो तुम आ, पेश करो। अब ऐसे केस के अंदर यहां पे हस्बैंड ने अपने फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस यहाँ पे प्रूव कर दिए कि हाँ मेरे साथ क्रुएल्टी करी गई है मेरी वाइफ के द्वारा और मैं divorce चाहता हूं। अब यहां पे सीधे तौर पे फैमिली कोर्ट ने हस्बैंड के एक तरफा फैसले फैक्ट्स को सुनने के बाद यहां पे divorce ग्रांट कर दिया। या जब दूसरी पार्टी आ ही नहीं रही है, दूसरी पार्टी कोर्ट के अंदर चाहती नहीं है कि मैं कोर्ट में अपीयर हूं, तो अब ऑब्वियसली कोर्ट क्या करेगा, कोर्ट आपको जो है यहां पर सीधे तौर पे एक्सपर्ट डिग्री पास करके आपको सीधा बाहर का रास्ता दिखा देगा कि भैया आपका रास्ता बाहर है, जाओ, यहां पे हम एक तरफा फैसला सुनेंगे और divorce ग्रांट यहां पे कर दिया। अब divorce के फेवर, divorce की डिग्री पास कर दी गई कोर्ट के द्वारा, बात यहीं पे खत्म हो जाती है। अब हस्बैंड और वाइफ के बीच में यहाँ पे तलाक हो चुका है, divorce हो चुका है। अब यहाँ पे वाइफ ने अपना एक ग्राउंड लगाते हुए फैमिली कोर्ट के अंदर एक ग्राउंड बताया कि जज साहब मैं एक अनपढ़ हूं, अनएजुकेटेड हूं, इलिटरेट हूं, ठीक है, तो जज साहब मेरे को जो है, मेरे को किसी ने एक गलत लीगल एडवाइस करी गई थी कि सम्मन आ रहा है, सम्मन आने के बाद भी कोर्ट में मत जाओ, कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा तुम्हारा, वगैरह वगैरह। मेरे को रॉन्ग लीगल एडवाइस दी गई थी और मेरा जो है सम्मन आपके जो मेरे को द्वारा भेजा गया था, मैं एक इलिटरेट थी, मेरे को पढ़ा लिखना आता नहीं है, तो मुझे कोर्ट में अपीयर इसलिए मैंने नहीं हो पाई थी। प्लीज जो आपने divorce डिक्री ग्रांट करी है उसको सेट असाइड कर दीजिए या फिर उसको रिकंसिडरेशन में ले लीजिए। यहां पे फैमिली कोर्ट ने डायरेक्ट मना कर दिया। अब वाइफ कहां पे गई जी, हाई कोर्ट के अंदर। हाई कोर्ट के अंदर यहाँ पे जब वाइफ गई थी, सेम अपना पॉइंट्स यहाँ पे पेश करे हाई कोर्ट के आगे। अब यहाँ पे हाई कोर्ट के सामने जब पॉइंट्स पेश करे थे वाइफ ने, तो यहाँ पे कोर्ट ने बोला कि भाई जब तुमने वाइफ हस्बैंड के खिलाफ तीन तीन केस ऑलरेडी फाइल करे हुए हैं, पहले से करे हुए थे, अब उसके बाद जब तुम्हारे को यहाँ पे सम्मन करके divorce cases के अंदर अपीयर होने के लिए बोला हुआ था, तो तुम अपने आप को इलिटरेट का ग्राउंड बनाते हुए एक रिलीफ लेना चाह रहे हो, जो कि बिल्कुल गलत है। जब तुम्हारे को केस फाइल करना कैसे है हस्बैंड के खिलाफ, वो भी तीन तीन, वो सब कुछ पता है, कौन सी हेयरिंग में आपकी तीन केसेस की है, वो आपने पर्टिकुलरली टाइमली बेस पे पूरी फेस करी है। लेकिन जब आपका पार्ट परफॉर्म करने की बात आई divorce case के अंदर, जब फैमिली कोर्ट आपको तीन तीन बार सम्मन भेजते हुए आपको अपीयर होने के लिए बोल रहा था, जब आप गायब थे, तो ऐसे केस में हम ignorance of law divorce cases को पिटीशन पास होने के बाद, डिक्री पास हो जाने के बाद आप अगर ignorance of law as a wife के तौर पे क्लेम कर रही हो तो हम आपको इसको अलाउ नहीं करेंगे। और जो divorce पिटीशन की डिक्री पास करी गई है फैमिली कोर्ट ने, वो बिल्कुल सही है। यहां पे ignorance of law is not a ground and can not be claimed by wife to set aside the divorce decree which was grant by the family court. So family court यहां पे फॉल्टेड नहीं है, कोई गलती फैमिली कोर्ट ने नहीं करी है, आप कल्प्रिट हो, आपकी गलती है। तो ऐसे केस के अंदर यहां पे आ, सीधे मुद्दे की अगर मैं बात करूं तो आपको एक नॉलेजेबल पर्सपेक्टिव से जानना पड़ेगा कि आप अगर एक हस्बैंड हो ना या फिर एक आप मेल पर्सन हो, आपको अपना अधिकार अगर पता है कि कैसे मुझे एनफोर्स करने हैं सही टाइम पे, तो भाई आपको कोई रोक नहीं सकता। आपके पर्टिकुलर लीगल राइट्स को एनफोर्स करने के लिए आपके साथ इंसाफ हो, न्याय आपको मिले, भाई बिल्कुल मिलेगा। आपको सही वकील, सही लीगल नॉलेज, सही लिमिटेशन पीरियड, सही जुरिस्डिक्शन और सही पेक्यूनरी जुरिस्डिक्शन, ये सब चीजें अगर आप पहचानते हो, ये पांच छह स्टेप जो होते हैं हमारे लीगल टर्मिनोलॉजीज में अपना केस फाइल करते दौरान, तो आपको इंसाफ मिलने से कोई रोक नहीं सकता। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट ये मैंने आपको बताया है। सारी डिटेल्स में जो है केस की, केस का नाम क्या है, ये सारी डिटेल्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगा। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, शेयर जरूर करिएगा। आपका कोई भी पर्सनल केस है जिसमें आप मेरे को क्लैरिफिकेशन चाहते हो तो कमेंट बॉक्स के अंदर अपना सारी क्वेरीज बता सकते हो, मैं आपको क्लैरिफिकेशन जरूर दूंगा। बस आपकी ड्यूटी क्या है, वीडियो को शेयर करना, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you.